नमस्कार, Punyashlokahilyabai शो में इस वक्त हम देख रहे हैं कि देवी अहिल्या ने युवराज खंडेराव को आईना दिखा दिया है। आईना दिखाने की आवश्यकता क्यों पड़ी और क्यों दिखाया? देखिए, युवराज खंडेराव पहले तो अपने पूरे साल की जो इनकम होती है वो ले लेते हैं इकट्ठी एक ही बार में। अब हस्ताक्षर भी कर देते हैं कि ठीक है, गुस्से में आकर करते हैं, वैसे नहीं करते वो। और अब युवराज वही काम करते हैं जो बचपन में अक्सर किया करते थे। देवी अहिल्या के सामने देवी अहिल्या को परेशान किया करते थे, उनको मतलब रुला दिया करते और फिर से रुला दिया है देवी अहिल्या को सबके सामने। गंगूबा तात्या होते हैं और भी मंत्रीगण होते हैं, सैनिक होते हैं, सबके सामने रुला देते हैं देवी अहिल्या को युवराज खंडेराव। बहुत बुरा सलूक करते हैं। वो कहते हैं गंगूबा तात्या से कि गंगूबा तात्या, हमें हमारे निजी खर्च के लिए कुछ पैसे चाहिए, वो दे दीजिए राजकोष से। ठीक है, गंगूबा तात्या कहाँ मना कर सकते हैं और कैसे मना कर सकते हैं, भले युवराज को वो क्यों रोकेंगे, सब कुछ युवराज का ही तो है। मगर देवी अहिल्या बीच में आ जाती हैं। देवी अहिल्या कहती हैं कि आपको कुछ भी नहीं मिलेगा। वो वही खाता लेकर के आती हैं और दिखाती हैं, आपने खुद हस्ताक्षर किए थे युवराज खंडेराव कि अब एक साल तक आप एक भी पैसे की मांग नहीं कर सकते, क्योंकि आप सारा जो आपकी कमाई थी आप ले चुके हैं, आपको जो मिलना चाहिए था आप एक बार में ले चुके हैं। और मालवा के अंदर जो हस्ताक्षर होते हैं, जो लिखित दस्तावेज होते हैं, उनकी बहुत ज़्यादा अहमियत होती है, आप ये अच्छे से जानते हैं। और मल्हार राव सूबेदार जी भी यही करते, वो भी इन कागजातों को और जिनमें लिखा होता है उनको बहुत महत्व देते हैं, बहुत मान रखते हैं इनका। तभी युवराज खंडेराव और ज़्यादा, क्योंकि गुन्नू जी के भड़काए हुए भी हैं और भला उनकी पत्नी जिनको अभी वो जवाब दे रहे थे वो उनके सामने इस तरह के प्रमाण रखती हैं तो कैसे बर्दाश्त हो सकता था। उस बही खाते को लेते हैं और फाड़ देते और देवी अहिल्या के ऊपर उछालते उन कागजों को। अब यदि हम और आप ये करते तो हमें लगता कि हाँ मुंह पे तमाचा मार दिया बहुत जोर का, मगर देवी अहिल्या तो देवी अहिल्या हैं और गुस्सा उन्हें भी आ रहा है, मगर गुस्सा इसलिए नहीं कि उनके पति उनके साथ ये कर रहे हैं, गुस्सा इसलिए है कि मालवा का युवराज ये कर रहा है। बाबा साहेब मल्हार राव सूबेदार जो इतने अच्छे इंसान हैं, उनका बेटा इतना गलत काम कर रहा है, किसी के बहकावे में आकर कर रहा है, इसलिए उनको गुस्सा आता है और वो युवराज खंडेराव के ऊपर एक सरकारी दस्तावेज को फाड़ने के जुर्म में जुर्माना लगा देती हैं, आर्थिक दंड लगा देती हैं। और अब युवराज यदि इसको नहीं भरेंगे तो और ज़्यादा मुश्किल में जाएंगे, और अब यदि कुछ इस तरह की बचकानी हरकत करेंगे तो और ज़्यादा फंसेंगे। मगर कुल मिलाकर के बात यहाँ पर वही है जैसे हम पहले युवराज को देखा करते थे जो देवी अहिल्या को परेशान किया करता था, कभी कमरे में बंद कर दिया करता था, तो तब कभी बोरी में डल के उनको डरा दिया करता था, पेड़ से कूद के डरा दिया करता था एकदम से। मगर देवी अहिल्या भी बदला लिया करती थी, मतलब कि हाँ मेरे साथ ये किया मैं भी करूँगी, आखिर मैं डरपोक थोड़ी हूँ। अब वही चीज़ युवराज के साथ हो रही है, युवराज बचकानी हरकत कर रहे हैं और देवी अहिल्या उनको सुधारने के लिए जो भी उस वक्त उन्हें उचित लग रहा है वही काम कर रही हैं। यहाँ पर युवराज ने युवराज होने का फ़ायदा उठाना चाहा, मगर देवी अहिल्या को जो पद दिया गया था देवी अहिल्या ने उसकी मर्यादा रखी और अपना कर्तव्य निभाया और युवराज खंडेराव के ऊपर जुर्माना लगा दिया। आप दिल से बताइएगा, क्या आपको लग रहा है युवराज ने, देखिए मानेंगे, आप भी मानेंगे कि युवराज ने गलत किया है, मगर क्या देवी अहिल्या जो कर रही है, जुर्माना लगा रही हैं, जिस तरीके से उनके साथ में पेश आ रही है, क्या वो उचित है?
बताइएगा। या कोई और तरीका भी हो सकता था युवराज को समझाने का, उनको सही राह पर लाने का, उनको मनाने का कि और पैसा नहीं मिलेगा।